दोस्तों, मैंने अपने पिछले वीडियो में लॉगिंग और व्यू बैलेंस के बारे में बताया था। दोस्तों, उसमें क्विक पे कमिंग सून था, मतलब कि दोस्तों क्विक पे अभी स्टार्ट होने वाला था। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि मैं क्विक पे जो ही स्टार्ट हो जाएगा मैं आपको इसके भी बारे में बता दूंगा। दोस्तों, क्विक पे बहुत ही एक बढ़िया ऑप्शन है तुरंत इंस्टेंट पेमेंट करने का। दोस्तों, क्विक पे के थ्रू इसमें आपको कई सारी सुविधाएं मिलेंगी जिसके थ्रू आप किसी भी अपने जानने वाले को तुरंत पैसे भेज सकते हैं, उनके खाते में तुरंत पैसे रिसीव भी हो जाते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाले हमारे वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों, जो उसके पहले वाला जो मैंने वीडियो बनाया था लॉगिंग और व्यू बैलेंस पे, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्विक पे पे क्लिक करना है और क्विक पे पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। एम पिन से इसको आप लॉगिन कर सकते हैं और यहाँ पे आप अपने फिंगर प्रिंटर स्कैनर से भी, मतलब कि दोस्तों आपके जो मोबाइल में फिंगर सेंसर लगा है आप उससे भी स्कैन करके अपने फिंगर को इसको अनलॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको फिंगर सेंसर ऑन करना है तो उसके लिए मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि आपको उसको कैसे इनेबल करना है। आप उस वीडियो को देखें और इस सिस्टम को आप इनेबल कर लीजिएगा। अदरवाइज दोस्तों, अगर आपने इनेबल नहीं किया है तो यहाँ पे अपना आप एम पिन टाइप करके इसको आप लॉगिन कर लीजिएगा। तो दोस्तों, मैंने अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पे इनेबल कर दिया है, तो मैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट ही सिर्फ लगा देता हूँ, तो ये मेरा ऑटोमेटिक यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। पहला ऑप्शन है दोस्तों कॉन्टैक्ट, मतलब कि दोस्तों जो भी आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में जिनका भी मोबाइल नंबर है, अदरवाइज अगर आपके में नहीं है तो आप जिस सामने वाले को अगर पेमेंट करना चाहते हैं, अगर वो S B I YONO application use करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों कॉन्टैक्ट पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे पे टू कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे जो यहाँ पे एक आपको डायरी दिख रही है, इस पे क्लिक करके आप चाहें तो यहाँ पे परमिशन अलाउ करके और आप अपने कॉन्टैक्ट में से उस नाम को सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों यहाँ पे आप चाहें तो सिर्फ मोबाइल नंबर टाइप करके ही आप उनको पैसे भेज सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, एक हमारे जानने वाले हैं जो SBI YONO use करते हैं, तो यहाँ पे मैं सिर्फ उनका मोबाइल नंबर टाइप कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैं उनका मोबाइल नंबर टाइप कर दिया हूँ। अब यहाँ पे नीचे आ गया उनका मोबाइल नंबर सेलेक्ट करने के लिए, तो यहाँ पे दोस्तों मैं क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों क्लिक करने के बाद से आपको कुछ सेकंड वेट करना है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑटोमेटिक यहाँ पे बेनिफिशियरी का नाम आ जाता है, मतलब कि दोस्तों ये जिनको मैं पैसे भेज रहा हूँ उनका नाम यहाँ पे ऑटोमेटिक सर्वर के थ्रू ये आ गया है। तो दोस्तों ये भी एक बहुत अच्छी फैसिलिटी है, कभी भी कुछ मिस्टेक नहीं हो सकता है, क्योंकि दोस्तों जब भी आप जिसके भी खाते में पैसे भेजना चाहते हैं उनका मोबाइल नंबर यहाँ पे सिर्फ टाइप कर देंगे। बस ये है कि सामने वाला जिसको आप पैसे भेज रहे हैं वो भी SBI YONO application use करते हो। अभी दोस्तों यहाँ पे आपको सिर्फ अमाउंट टाइप करना है और अमाउंट टाइप करने के बाद से यहाँ पे what is the the for optional, जैसे इसको दोस्तों आप छोड़ सकते हैं, इसमें आप कुछ भी नहीं भरेंगे तब भी चलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप मोबाइल नंबर, अमाउंट और आपको सिर्फ पे पे क्लिक कर देना है। पे पे क्लिक करते ही आपके मोबाइल पे, रजिस्टर्ड मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे सबमिट कर देंगे और उसके बाद एक बार फाइनल सबमिट कर देंगे तो उनके खाते में तुरंत पैसे ट्रांसफर हो जाएंगे। अभी दोस्तों यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है वीपीए। तो दोस्तों वीपीए पे अगर आप क्लिक करते हैं तो अभी वीपीए प्रोफाइल को पहले क्रिएट करना पड़ता है। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि वीपीए प्रोफाइल कैसे क्रिएट करना है। और दोस्तों सेम वही चीज़ स्कैन में भी है, इसके लिए भी आपको वीपीए प्रोफाइल क्रिएट कर देंगे तो ये दोनों ऑप्शन चालू हो जाएगा, वीपीए और स्कैन का। अभी दोस्तों मैं आपको चौथा ऑप्शन बेनिफिशरी के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों आपको बेनिफिशरी पे क्लिक करना है। बेनिफिशरी पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे पे टू बेनिफिशरी पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे नीचे आपको जो लिस्ट आपको आ जाएगा वो जितने आप लोग पहले आपने बेनिफिशरी ऐड किया रहेगा वो आपका सारा यहाँ पे नीचे आ जाएगा। दोस्तों अगर आपको नया करना है तो यहाँ पे न्यू पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों न्यू पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एसबीआई बैंक अकाउंट और दूसरा आपको अदर बैंक अकाउंट। तो दोस्तों अगर आपको एसबीआई के खाते में पैसे भेजने हैं तो आपको एसबीआई वाले पे सेलेक्ट कर देना है और जिसके खाते में पैसे भेज रहे हैं यहाँ पे ऊपर उनका आपको नाम टाइप कर देना है। उसके बाद से यहाँ पे अकाउंट नंबर टाइप कर देना है, फिर से दोबारा री अकाउंट नंबर यहाँ पे टाइप कर देना है और दोस्तों उसके बाद से प्रोसेड पे क्लिक कर देना है। दोस्तों प्रोसेड पे क्लिक होते ही आपके फिर से मोबाइल पे, रजिस्टर्ड मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करके सबमिट कर देंगे, उनके खाते में तुरंत पैसे ट्रांसफर हो जाएंगे। दोस्तों अगर कोई कोई आपके जानने वाला है जिसका एसबीआई अकाउंट नहीं है, अदर बैंक का है, तो आपको अदर बैंक अकाउंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको उनका नाम टाइप करना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर टाइप करना है। फिर से दोस्तों यहाँ पे आपको एक बार फिर से अकाउंट नंबर टाइप कर देना है और दोस्तों यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड टाइप कर देना है। दोस्तों आईएफएससी कोड टाइप करने के बाद से आपको प्रोसेड पे क्लिक कर देना है। प्रोसेड पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको अमाउंट टाइप करने के लिए आएगा और जितना भी अमाउंट आप भेजना चाहते हैं अमाउंट टाइप करके आप सबमिट करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को फिलअप करके सबमिट कर देंगे, तुरंत उनके खाते में पैसे ट्रांसफर हो जाएंगे। अभी दोस्तों मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे वीपीए और स्कैन इसको कैसे आपको क्रिएट करना है, इस प्रोफाइल को कैसे बनाना है। तो दोस्तों उसके लिए आपको एक बार फिर से बैक आना है और यहाँ पे इसको एग्जिट हो जाना है और फिर से एक बार आपको एसबीआई योनो को ओपन करना है। ओपन करने के बाद से दोस्तों आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एम पिन टाइप कर लेना है। दोस्तों एम पिन टाइप कर लेने के बाद से यहाँ पे आपको योनो पे पे क्लिक करना है। योनो पे पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे भीम यूपीआई पे आपको क्लिक करना है। भीम यूपीआई पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है क्रिएट रिट्राइव यूपीआई प्रोफाइल, आपको इस पर क्लिक करना है। अभी दोस्तों जो आपके खाते में आपका मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर आपका उसका सिम इसमें आपके मोबाइल में लगा होना ज़रूरी है। तो दोस्तों यहाँ पे ये दूसरा वाला सिम मेरा लगा हुआ है। दोस्तों इस दूसरे वाले सिम को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों आप एक चीज़ का ध्यान रखिए, आपके मोबाइल में डेढ़ रुपये बैलेंस होना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक रुपये पचास पैसे मेरे अकाउंट से काट लिया है, तो मतलब कि जो मेरा मोबाइल का कनेक्शन है उसमें से एक रुपये पचास पैसे डिडक्ट हो जाएंगे।
और दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिक सर्वर से अभी आपका अकाउंट शो करने लगा। यहाँ पे कुछ सेकंड आपको वेट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे UPI server is not responding. दोस्तों अभी यहाँ पे यूपीआई सर्वर है, ये दो दिनों से काफ़ी बिजी चल रहा है। मैं इसको दो दिन से ट्राई कर रहा हूँ, ये नहीं हो पा रहा है क्योंकि दोस्तों इसमें यूपीआई सर्वर का काफ़ी प्रॉब्लम चल रहा है। तो आप बिल्कुल टेंशन ना लें, अभी जब भी ये सर्वर सही हो जाता है आपको सिर्फ करना क्या है, भीम यूपीआई पे क्लिक करना है, क्रिएट प्रोफाइल पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना सिम सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों सिम सेलेक्ट करते ही यहाँ पे आपको एक रुपये पचास पैसे बैलेंस कटेगा और यहाँ पे आपके सामने आपका अकाउंट नंबर सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा। दोस्तों आपको अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों नेक्स्ट पे जब आप क्लिक कर देंगे तो आपको एक यूपीआई पिन आएगा टाइप करने के लिए। तो दोस्तों अगर आप जो भी फ़ोन पे गूगल पे में आपने अपना यूपीआई पिन बनाया है उसी पिन को यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। दोस्तों वही पिन आपको सेम यहीं पे यहाँ पे भी आपका काम आएगा और उस पिन को टाइप करने के बाद से दोस्तों आपको नीचे जो चेक का सिंबल बना रहेगा आपको उस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों उस पर क्लिक करते ही जो आपका यूपीआई है वो बिल्कुल क्रिएट हो जाएगा। यूपीआई जो प्रोफाइल है आपका क्रिएट हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसे आप अपना कर सकते हैं। और दोस्तों ऐसे आप जो है ये जितने भी इसमें ऑप्शन है आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आप वीपीए पे जो ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे यूपीआई आईडी डालने के लिए आ जाएगा और सिर्फ यूपीआई आईडी टाइप करते ही यहाँ पे जो भी खाते धारक का नाम रहेगा उसका नाम आ जाएगा और यहाँ पे अमाउंट डाल के सबमिट पे क्लिक करेंगे और उसके आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे एक बार फिर से ओटीपी जाएगा। ओटीपी को सबमिट करके आप तुरंत उसके खाते में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे स्कैन पे क्लिक करके आप किसी भी दुकानदार के यहाँ जाते हैं, उनके यहाँ कोई बारकोड लगा है तो उसको स्कैन करके आप पैसे पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो जितने ये चारों ऑप्शन दिए हुए हैं ये बिल्कुल इंस्टेंट ऑप्शन मनी ट्रांसफर के दिए हुए हैं। आप इन चारों ऑप्शन से तुरंत किसी भी अपने जानने वाले के खाते में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इसका हिस्ट्री देखना चाहें तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन पे क्लिक करके आप ट्रांजैक्शन की हिस्ट्री देख सकते हैं। आपने कब, किस तारीख को, कितने समय, कितने लोगों को कितना रुपया भेजा है, यहाँ पे सारी डिटेल्स आपकी आ जाएगी। और दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। साथ में हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।